दोस्तों, आज इस वीडियो में मज़ा आने वाला है, क्योंकि ये वीडियो अपने आप में ख़ास स्थान रखता है। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ ख़ास टॉपिक भ्रष्टाचार के बारे में। आपने बहुत बार पत्रकार को भ्रष्टाचार कर रहे हैं, भ्रष्टाचार हो रहा है, भ्रष्टाचारी है, ऐसा कहते हुए सुना होगा। और अभी पत्रकार का सैलाब आ चुका है, हर जगह टोकरी भर भर के पत्रकार बन रहे हैं। इसका भी खुलासा इस वीडियो में करने वाला हूं कि आखिर क्यों युवाओं की रुचि पत्रकारिता में हो रही है, पत्रकार क्या होता है, पत्रकारिता कैसे किया जाता है, और भ्रष्टाचार किसे हम बोल सकते हैं, भ्रष्टाचारी किसे हम कह सकते हैं, bhrashtaachaar kee paribhaasha क्या होती है, भ्रष्टाचार कहाँ कहाँ हो रहा है, bhrashtaachaar ke kaaran समाज में क्या दुष्प्रभाव पड़ रहा है, bhrashtaachaar ka kshetr कौन सा है, स्वरूप क्या है, भ्रष्टाचार के क्या क्या प्रकार हैं, इनके क्या कारण हैं, भ्रष्टाचार को रोकने के लिए सरकारी प्रयास क्या क्या हो रही हैं, यानी सरकार भ्रष्टाचार को रोकने के लिए उपाय क्या क्या कर रही हैं, भ्रष्टाचार से रिलेटेड जो भी समस्याएं, सवाल हैं, अपशब्द हैं, जानकारी है, वो सारी चीज़ें इसमें मिलने वाली हैं। इसलिए ये वीडियो खास हो जाता है, क्योंकि ये जानकारी आपको एक जगह पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलने वाला है। और इन सभी के साथ साथ कहीं ना कहीं मैं अपने खुलासे भी करने वाला हूं कि मैं जो अभी पत्रकारिता में अपना कदम बढ़ाया, मैं क्यों इस कैरियर को चुना, पत्रकारिता में मैं क्या करने आया हूं। तो आइए जानते हैं कि भ्रष्टाचार किसे कहते हैं। What is corruption? Corruption क्या होता है? देखिए, जो करप्शन है, भ्रष्टाचार विश्वव्यापी समस्या है। विकासशील देशों में भ्रष्टाचार काफी व्याप्त है। लोक प्रशासन के क्षेत्र में एक ऐसा रोग है जिससे समस्त समाज को परेशानियां उठानी पड़ रही है। भारत देश में यह मुद्दा काफी तूल पकड़े हुए है। वैसे तो बताया जा रहा है कि 40 प्रकार के भ्रष्टाचार हैं, बारी बारी से सबको देखेंगे। आपको बताता चलूं, bhrashtaachaar का अंग्रेजी पर्याप्त होता है करप्शन, जो कि लैटिन भाषा के शब्द करप्टस से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है तोड़ना या नष्ट करना। इसके अलावा भ्रष्टाचार का मतलब होता है भ्रष्ट, यानी सीधी तौर पर अगर हम समझना चाहें तो भ्रष्टाचार भ्रष्ट एवं आचरण से मिलकर बनता है, जिसमें भ्रष्ट का अर्थ होता है बिगड़ा हुआ, बुरा, तथा आचरण का अर्थ होता है व्यवहार, अर्थात बिगड़ा हुआ या बुरा व्यवहार करना ही भ्रष्टाचार है। यह एक ऐसा बिगड़ा हुआ व्यवहार है जिसकी अपेक्षा लोक सेवकों से नहीं की जा सकती है। हालांकि भ्रष्टाचार का कोई स्पष्ट परिभाषा देना संभव नहीं है, किंतु फिर भी इसे इस प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है कि जो कोई अपने मुख्य से, अपने एक्टिविटीज से, अपने कारनामों से, कर्मों से अगर ये दिखाता है कि वो बुरा है, वो बिगड़ा हुआ काम कर रहा है या उनके व्यवहार कुछ गलत हैं, इस गलती के बिना पर हम उसे भ्रष्टाचार कह सकते हैं, हम उसे भ्रष्टाचारी भी कह सकते हैं। अब ध्यान से सुनेंगे कि भ्रष्टाचारी कौन होता है, भ्रष्टाचार क्या होता है। जब सार्वजनिक धन और पद का इस्तेमाल अधिकारी या कर्मचारी द्वारा व्यक्तिगत लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से किया जाए तो ऐसे कर्म को भ्रष्टाचार कहा जाता है। ऐसे कर्म करने वाले को भ्रष्टाचारी कहा जाता है। अधिनियम के अनुसार, निवारण अधिनियम के अनुसार भ्रष्टाचार क्या है, तो इनका कहना है कि इस अधिनियम के तहत आपराधिक कृत्य में निम्नलिखित पांच तरह से कार्य आते हैं। देखिए, अब भ्रष्टाचार का रोग किसे किसे लगा है, कौन कौन भ्रष्टाचारी हो सकता है, कौन कौन भ्रष्टाचारी है और किसे हम भ्रष्टाचारी कहने के योग्य हो जाते हैं, आप इस लक्षण से पकड़ सकते हैं। यानी कि आप इस चीज़ को जानने के बाद आप किसी को भी अपनी नज़र से देख करके बता सकते हैं कि इसमें भ्रष्टाचारी के लक्षण हैं और ये भ्रष्टाचार बीमार है। पहला तो कर्तव्य से हटकर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष लाभ के लिए अनैतिक कार्य करना, ये लक्षण है। अपने कर्तव्य से हटकर प्रत्यक्ष यानी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट लाभ के लिए अनैतिक कार्य करना करप्शन है। भ्रष्टाचार की व्यापक परिधि में राजनीतिक, प्रशासनिक और न्यायिक सभी क्षेत्र में सम्मिलित है। यानी हर क्षेत्र में कहीं ना कहीं राजनीतिक, प्रशासनिक या फिर न्यायिक हर जगह भ्रष्टाचार हो रहा है। जिस किसी काम में व्यक्तिगत पक्षपात, निजी एवं स्वार्थपूर्ण भावनाएं होती है, वहां भ्रष्टाचार होना 99% तय होता है। भ्रष्टाचार में जल्दी काम कराने एवं जल्द धन कमाने की मनोवृत्ति जो होती है, कहीं ना कहीं यह भी भ्रष्टाचार को जन्म देती है। जिस किसी अधिकारी के द्वारा, पद के द्वारा अपनी शक्ति, पद या अधिकारों का दुरुपयोग किया जाता है, वो भ्रष्टाचार किया जाता है। तो भ्रष्टाचार के ये मतलब है, भ्रष्टाचार का सीधा मतलब है गलत करना, बुरा करने वाला। अगर सही कोई नहीं करता है वो भी कहीं ना कहीं गलत ही करता है। अगर सच कोई नहीं बोलता है तो कहीं ना कहीं वो भी झूठ ही बोल रहा होता है। तो घूस देने वाला, घूस लेने वाला, दोनों कहीं ना कहीं भ्रष्टाचारी होते हैं, भ्रष्टाचार को जन्म देने वाला होता है। इस बिना पर हम पत्रकार लोग भ्रष्टाचार कहते हुए मिलते हैं। आपने देखा होगा शिक्षकों को, शिक्षिका को, डॉक्टर्स को, नेताओं, नेताजी लोग को कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार ठहराते हैं हम लोग, तो इसी वजह से ठहराते हैं। और जिन्हें पता नहीं होती उनको लगता है कि भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार पत्रकार लोगों का तो एक भाषा ही हो गया कि भ्रष्टाचार, जहां देखो भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार, क्या चल रहा है, कोई जानकारी नहीं है। जानकारी है, भ्रष्टाचार का मतलब ही होता है गलत कर रहा है बंदा। याद रखिए, भ्रष्टाचार किन किन मामलों पर हम तय कर सकते हैं कि भ्रष्टाचार किया गया। आपने देखा होगा कि उच्च पद पर बैठे हुए लोग, कुछ व्यक्तियों ने गैर कानूनी कार्य करते हुए भ्रष्टाचार करके सरकार और जनता को करोड़ों रुपया का नुकसान पहुंचाया और कई घोटाले किए, जैसे मारुति घोटाला। मारुति घोटाला क्या होता है ये भी समझते चले। आपने देखा होगा अपने ग्रामीण क्षेत्र, राज्य के प्रशासन को बिना नंबर प्लेट के गाड़ी चढ़ते हुए। अब जरा बताइए कि लोगों का ट्रांसफ़र होता है, बहालियां होती हैं, हर चीज़ ऊपर से प्रोसेस करके आता है, सबका लेखा जोखा होता है, तो क्या सरकार गाड़ी देना उन्हें भूल जाती है क्या? नहीं, कहीं ना कहीं ये करप्शन के शिकार हो जाते हैं। तो ये सब भ्रष्टाचार है मेरे दोस्त, जिसमें कहीं ना कहीं मारुति घोटाला आता है, चारा घोटाला आता है, बोपर्स घोटाला आता है, हवाला घोटाला आता है, सिक्योरिटी स्कीम में घोटाला आता है, सत्यम घोटाला आता है, टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला आता है, आदर्श हाउसिंग घोटाला आता है, राष्ट्रमंडल खेल घोटाला आता है, आईपीएल में भी घोटाला किया जाता है, हेलीकॉप्टर खरीदे में भी घोटाला होता है, कोल घोटाला होता है। तो भ्रष्टाचार को कहीं ना कहीं बड़े मंत्री संतरी मिल करके बढ़ावा दे रहे हैं, अपने अधिकार पद का इस्तेमाल करके अवैध तरीके से धन कमाने का एक रास्ता बना रहे हैं। और लोगों का ये हाल है कि अपने गांव के मुखिया सरपंच जिसकी वैल्यू नहीं है, एक रत्ती भर वैल्यू नहीं है, जिसकी सदस्यता कहीं ना कहीं 200 लोगों की होती है, 300 लोगों की होती है, उनसे लोग मुंह भर बात नहीं करते हैं, अपनी समस्या खुलकर सामने नहीं रख पाते हैं। तो ये बड़े बड़े ऊंचे पद पर बैठे हुए अधिकारियों से क्या बोलेंगे, अपना हक कैसे मांगेंगे, अपनी बात कैसे पहुंचाएंगे? तो इन सबों तक अपना बात पहुंचाने के लिए जनता की आवाज़ बन करके अगर कोई आता है तो वह पत्रकार आता है। आपकी बात रखने के लिए, आपकी समस्या को उन तक पहुंचाने के लिए अगर बीच में कोई आता है तो वह पत्रकार आता है। एक दो हजार लाखों जनता की नहीं, कहीं ना कहीं करोड़ों लोगों की जनता का हक का पैसा जो होता है, कमाई का पैसा, वो अपने धनराशि में भ्रष्टाचार करके बड़े पद वाले नेताजी लोग रख लेते हैं। बताइए जरा, चारा घोटाला, हवाला घोटाला, टू जी स्पेक्ट्रम में घोटाला, राष्ट्रमंडल खेल में घोटाला, आईपीएल में घोटाला, हेलीकॉप्टर खरीदी तक में लोग घोटाला करते होंगे, तो ये घोटाला लाखों में नहीं, कहीं ना कहीं करोड़ों अरबों में घोटाला होता होगा। इसे कहते हैं भ्रष्टाचार। जो व्यक्ति अपने पद का इस्तेमाल करके, अपने अधिकार का दुरुपयोग करके अपने लिए धन कमाने का जो रास्ता बनाते हैं, उसे कहते हैं भ्रष्टाचार। और आपको मैं बता दूं कि करोड़ों में भ्रष्टाचार करते हैं उच्च पद पर बैठे लोग, लेकिन फिर भी हिम्मत करके एक छोटा सा अदना सा आदमी एक माइक और कैमरे लेकर के उससे जो सवाल पूछने जाता है, उसे कहते हैं पत्रकार। जहां गांव की जनता की ये हाल होता है कि अपने गांव के सरपंच, वार्ड, मुखिया से मुंह खोल के बातें नहीं कर पाते हैं, अपनी ही समस्या उनके सामने सरपंच, मुखिया, वार्ड के सामने उसे सही ढंग से प्रस्तुत नहीं कर पाते हैं। आपके घर के सामने रोड में भ्रष्टाचार करके चला जाता है, गलत रोड बना के चला जाता है, गलत नाले बना के चला जाता है और आप देखते रह जाते हैं। ऐसे में आपकी आवाज़ बनकर आपके साथ कोई खड़ा होने आता है तो वो है पत्रकार। आपकी ताकत बनकर आपकी लड़ाई लड़ने के लिए जो खड़ा होता है वो है पत्रकार। अपने बोली से भ्रष्टाचारी पर वार करते हैं, उसे कहते हैं पत्रकार। आप देखेंगे कि भ्रष्टाचार कहाँ नहीं है, भ्रष्टाचार हर जगह है।
इसी चीज को विश्व बैंक के अनुसार, विश्व बैंक ने स्पष्ट किया है, उनके अनुसार भ्रष्टाचार छह भागों में बांटा गया है, जो इस प्रकार हैं: प्रशासनिक भ्रष्टाचार, लघु भ्रष्टाचार, राजनीतिक भ्रष्टाचार, बृहत भ्रष्टाचार, लोक भ्रष्टाचार, निजी भ्रष्टाचार। आइए समझते हैं कि प्रशासनिक भ्रष्टाचार क्या होता है। पुलिस के द्वारा प्रशासनिक भ्रष्टाचार क्या होता है। सीधे शब्दों में अगर समझे तो प्रशासनिक भ्रष्टाचार का मतलब प्रशासन के द्वारा किया गया दुर्व्यवहार, गलत काम, गलतियां, लेन देन, कुछ अवैध तरीके से लेन देन, ये सब प्रशासनिक भ्रष्टाचार के अंतर्गत आएगा। तो सीधे तौर पर लोकनीति, नियमों या प्रतिक्रियाओं में हेरफेर या किसी भी तरीके से अवैध अवैध लाभ कमाने के लिए अपने पावर का इस्तेमाल करना, अपने वर्दी का इस्तेमाल करना, किसी को डराने के लिए अपने पद का इस्तेमाल करना, ये सब प्रशासनिक भ्रष्टाचार में आएगा। कभी-कभी आपने देखा होगा कि मैं थाने में गया एफआईआर करने, मैंने लिखाया कुछ और उन्होंने लिखा कुछ। तो ये कहीं ना कहीं लोकनीति और नियमों और प्रतिक्रियाओं में हेर फेर करके वो प्रशासन भ्रष्टाचार को जन्म दे रहा है। तो हम उन्हें कह सकते हैं कि प्रशासन भ्रष्टाचारी है और उन पे और भ्रष्टाचारी होने का दावा भी कर सकते हैं। राजनीतिक भ्रष्टाचार, राजनीतिक भ्रष्टाचार सीधे तौर पे पता चल रहा है कि राजनेता द्वारा किया गया भ्रष्टाचार, वोट खरीदने से लेकर नीति कानून बनाने तक, जनता से वादा करके मुकर जाने तक, अपने पद का अधिकार का गलत इस्तेमाल करना या फिर अपने पद पर रहकर अपने पद के नीचों का सम्मान न करना, ये सब राजनीतिक भ्रष्टाचार के अंतर्गत आता है। आइए जानते हैं कि लोक भ्रष्टाचार क्या है। जनता की सुविधा के लिए बनाए गए संगठनों का इस्तेमाल निजी लाभ के लिए करना ही लोक भ्रष्टाचार है। लोक भ्रष्टाचार सोशल मीडिया के ज़माने में बहुत टूट पकड़ा। लोगों के फेसबुक, व्हाट्सएप पर एक ग्रुप बना दिया जाता है जिसमें लोगों को जोड़ा जाता है। सौ, डेढ़ सौ, दो सौ लोग को जोड़ दिया जाता है, उन्हें आश्वासन दिया जाता है कि कोई पावर मिलेगी, राजनीतिक लाभ मिलेगा, लेकिन उनका इस्तेमाल कहीं ना कहीं गलत किया जाता है। उन संगठनों का इस्तेमाल निजी लाभ के लिए किया जाता है। जब लोग भ्रष्टाचार के अंतर्गत आते हैं। और निजी भ्रष्टाचार क्या है? निजी भ्रष्टाचार को समझना बहुत ही ज़रूरी है। निजी भ्रष्टाचार हम लोगों को सबको समझना चाहिए। निजी भ्रष्टाचार व्यक्तिगत यानी पर्सनल स्तर पर किया जाने वाला भ्रष्टाचार, जैसे माफियों द्वारा स्थानीय व्यक्तियों पर अत्याचार होता है या फिर व्यापारियों से पैसे ऐंठना, ये सब निजी भ्रष्टाचार के अंतर्गत आता है। तो भ्रष्टाचार को समझना हमारे लिए तब भी ज़रूरी हो जाता है कि अगर आप मानिए कि भविष्य में किसी को बताना हो कि आप भ्रष्टाचारी हैं, तो आपको यह भी प्रूव करना होगा कि हम किस आधार पे इसको भ्रष्टाचार कह रहे हैं। तो इन श्रेणी को तभी याद रखना बहुत ज़रूरी है जब हम किसी को बताएं कि भ्रष्टाचार हो रहा है तो वो किस श्रेणी का भ्रष्टाचार है। अगर उन्होंने पैसा लेन देन किया है, किसी पद पे नहीं है, तो वो किस प्रकार का भ्रष्टाचार होगा। अगर वो प्रशासनिक भ्रष्टाचार है, कभी हमें एफआईआर ही करना हो तो हमें दर्शाना भी होगा कि ये प्रशासनिक भ्रष्टाचार के अंतर्गत आता है, हमें न्याय की ज़रूरत है। हमें यह भी बताना होगा कि हमारी जो लोग भ्रष्टाचार के अंतर्गत हमारा दुरुपयोग किया गया है, तो इसलिए भी हमें जानकारी होना चाहिए। बृहद भ्रष्टाचार क्या है? बृहद भ्रष्टाचार उच्च स्तर पर किए जाने वाला भ्रष्टाचार है, जिसमें राजनेताओं से लेकर अधिकारी तक प्रत्यक्ष रूप से लिप्त रहते हैं, यानी कि जिसे कहा जाता है कि नीचे से ऊपर तक डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से लिंक बनाए रहते हैं। हालांकि आम जनता पर इसका भी प्रभाव होता है। तो ये सब हैं भ्रष्टाचार के प्रकार। केंद्रीय अलर्टनेस आयोग के अनुसार 27 प्रकार के भ्रष्टाचार हैं, यानी वो कह रहे हैं, सतर्कता देते हुए कह रहे हैं, यानी जागरूकता फैलाने के लिए कह रहे हैं कि 27 प्रकार के भ्रष्टाचार हैं जो इस प्रकार हैं। आता है सार्वजनिक धन और कोष का दुरुपयोग करना भ्रष्टाचार कहलाता है। निम्न स्तरीय वस्तुओं या कार्य को स्वीकार न करना यह भ्रष्टाचार कहलाता है। आय से अधिक संपत्ति रखना यह भी भ्रष्टाचार हो सकता है। अनैतिक आचरण रखना यह भी भ्रष्टाचार हो सकता है। उपहार प्राप्त करना भी भ्रष्टाचार के श्रेणी में आता है। ठेके ठेकेदारों एवं फर्मों को रियायतें प्रदान करना ये भी भ्रष्टाचार के श्रेणी में आता है। लालच एवं अन्य कारणों से शासन को हानि पहुंचाना ये भी भ्रष्टाचार के श्रेणी में आता है। आयकर, संपत्ति कर आदि को कम बताना या छिपाना, यानी टैक्स सही टाइम पर नहीं देना या गलत देना, छिपाना, अपनी संपत्ति को छिपाना, यह भी कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार के श्रेणी में आता है। एवं पद नियुक्ति के संबंध में गैर कानूनी रूप से धन लेना, कर्मचारियों को अपने निजी कार्यों में प्रयोग करना, यह भी भ्रष्टाचार की श्रेणी में आता है। बिना पूर्व अनुमति या पूर्व सूचना के अचल संपत्ति अर्जित करना, यह भी भ्रष्टाचार की श्रेणी में आता है।
मनी ऑर्डर, बीमा एवं मूल्य देय पार्सलों को प्राप्तकर्ता को न देना, यह भी भ्रष्टाचार की श्रेणी में आता है। कई बार ऐसा होता है कि हमारा बीमा जो होता है, बीमा जो एलआईसी करवाते हैं उसका रसीद हमें नहीं मिलता है और हम एलआईसी एजेंट से कहते मिलते हैं कि मेरा रसीद दो, और वो आपको नहीं देता है। मनी ऑर्डर के बिल नहीं देते हैं या कोई पार्सल जो आपको पोस्टमैन नहीं पहुंचाता है, तो ये भी कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार के श्रेणी में आता है। ये भी भ्रष्टाचार के श्रेणी में आता है अगर आपको लाइसेंस सही टाइम पर नहीं आ रहा है या नियम से नहीं बनाया गया है, डायरेक्ट बनाने का प्रयास भी भ्रष्टाचार की श्रेणी में आता है। आवासीय भूमि की खरीद बिक्री में धोखाधड़ी करना, ये भी भ्रष्टाचार के श्रेणी में आता है। अगर कोई आप ज़मीन खरीदे हैं और उसमें आपके साथ धोखाधड़ी किया गया है, गलती से कोई किसी का ज़मीन बेच दिया हो या कम देने का प्रयास किया हो, कागज़ पर एक कट्ठा हो, आपको दो कट्ठा बता के बेचा गया हो, ये सब धोखाधड़ी भ्रष्टाचार के श्रेणी में आता है। जानते हैं कि वो कौन-कौन से कारण हैं जिससे भ्रष्टाचार इतनी तेजी से फैल रही है। भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म अगर करना है, अगर आप भ्रष्टाचार को सीखना चाहते हैं तो इन पांच कारणों को आपको जरूर जानना चाहिए। वो कौन से कारण हैं जिससे भ्रष्टाचार बहुत तेजी से फैल रही है। और भ्रष्टाचार फैलने में कहीं ना कहीं हम भी दोषी हैं, क्योंकि हमें जानकारी नहीं है कि भ्रष्टाचार को कैसे रोका जाए। और मैं ये दावे से कह सकता हूं कि इन पांच कारणों को जानने के बाद हमारे अंदर ऐसी ताकत आ जाएगी, ऐसी शिक्षा आ जाएगी जिसके इस्तेमाल से हम खुद भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के योग्य बन जाते हैं। और यही वो पांच कारण है जिसे लोगों को पता नहीं होने के वजह से लोगों के साथ भ्रष्टाचार होता रहता है, लोगों के सामने भ्रष्टाचार होता रहता है, लोगों को अपना अधिकार नहीं मिलता है, न्याय नहीं मिलता है, क्योंकि कहीं ना कहीं इन पांच कारण, भ्रष्टाचार के मुख्य पांच कारण पता नहीं होने की वजह से वो कुछ बोल नहीं पाते। लेकिन मैं ये दावे से कह सकता हूं कि ये पांच कारण जानने के बाद आप बोलने योग्य हो जाएंगे, भ्रष्टाचार को खत्म करने के योग्य हो जाएंगे, आपको वो शिक्षा का अस्त्र मिलेगा ये पांच कारण को जानने के बाद, जिससे आने वाले भविष्य में इन पांच कारणों को दुरुस्त करके हम अपने समाज से, राज्य से, देश से भ्रष्टाचार को खत्म करने का प्रयास शुरू कर सकते हैं। भ्रष्टाचार को मात्र पांच कारण है जो बहुत तेजी से बढ़ावा दे रही है।
पहला है सामाजिक कारण। भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने वाली पहला कारण है सामाजिक कारण, दूसरा राजनीतिक कारण, तीसरा प्रशासनिक कारण, चौथा आर्थिक कारण और पांचवा जो है वैधानिक कारण। अब आइए हम समझते हैं कि भ्रष्टाचार को किस तरह से समाज बढ़ावा दे रहा है, कैसे हमारा और आपका समाज भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रही है। एक, जन जागरूकता का अभाव। भारत में भ्रष्टाचार के विरोध में जन जागरूकता का अभाव देखने को मिलता है। भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए कहीं ना कहीं हमारा और आपका समाज दोषी है। इसमें सबसे प्रथम आता है जन जागरूकता का अभाव। भारत में भ्रष्टाचार के विरुद्ध में जन जागरूकता का अभाव देखने को मिलता है, लेकिन जनता भ्रष्टाचार की शिकायतें नहीं करते हैं। अतः भ्रष्टाचार का विरोध न होना भी भ्रष्टाचार को बढ़ावा देता है। दूसरा है नैतिक मूल्यों का पतन। भारतीय समाज एवं व्यक्तियों के नैतिक मूल्यों का पतन होने के कारण भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिल रहा है। आज व्यक्ति किसी भी अनुचित तरीकों को अपनाकर अपना काम निकलवाना चाहती है, किसी भी तरीके से साम दाम दंड भेद धन राशि प्रयास, किसी भी अनुचित तरीकों को अपनाकर अपना काम निकलवाना चाहती है। ये कहीं ना कहीं नैतिक मूल्यों का पतन है जो भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती है। पॉलिटिकल कॉज क्या है, यानी राजनीतिक कारण क्या है जिससे भ्रष्टाचार को जन्म दिया जाता है, बढ़ावा दिया जाता है। यानी कि राजनेता के वो कौन-कौन से काम हैं जो करने चाहिए जिससे भ्रष्टाचार नहीं बढ़ेगा, और वो कौन-कौन से काम हैं जिसे करने से भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, उस पर अभी नजर डालते हैं। नेता एवं अधिकारियों के बीच साठगांठ भी एक रीजन है भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए। इसमें नेताओं और अधिकारियों से मिलीभगत एवं उन्हें मिलने वाला राजनीतिक प्रश्रय भ्रष्टाचार का एक महत्वपूर्ण कारण है। नेता एवं अधिकारी मिलकर घोटाले करते हैं जिस पर कोई नियंत्रण नहीं होता है, जैसे कि टू जी स्पेक्ट्रम, कुल ब्लॉक आवंटन, बोफोर्स आदि घोटाले नेता और अधिकारियों के गठजोड़ के चलते हुए थे ना। तो कहीं ना कहीं नेता एवं अधिकारियों के बीच साठगांठ भी भ्रष्टाचार को जन्म देता है। राजनीति का अपराधीकरण। अपराधीकरण क्या होता है राजनीति का? ये ये होता है कि अपराधियों का राजनीतिकरण, यानी अपराधी पहुंचे जेल, उसके पीछे पीछे मुखिया जी पहुंचे, बात विमर्श हुआ, गठजोड़ हुई और अपराधी जेल से बाहर। ये सब चीज़ें ये सब चीज़ें अप्रत्यक्ष रूप से भ्रष्टाचार को गति प्रदान करता है।
लोकतांत्रिक शासन के दोष। अब आपको मैं बताता हूं कि लोकतांत्रिक शासन के दोष भी एक कारण है। कैसे? लोकतंत्र में जनता की भागीदारी को पर्याप्त रूप से सुनिश्चित करने का प्रयास किया जाता है। परिणाम स्वरूप निगरानी तंत्र अत्यधिक दोषपूर्ण हो जाता है। चुनाव में पैसे का अत्यधिक खर्च करना, जिसकी भरपाई जीतने के पश्चात भ्रष्टाचार के माध्यम से की जाएगी, इस वजह से इस वजह से बढ़ता चुनावी खर्च भ्रष्टाचार का एक बहुत बड़ा कारण है। राजनैतिक इच्छा शक्ति का अभाव, भ्रष्टाचार को समाप्त करने की दिशा में राजनीतिक पहल या इच्छा शक्ति का अभाव भ्रष्टाचार को बढ़ावा देता है। तो राजनेता के द्वारा राजनीतिक कारण भी है जो भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती है, जिसमें कहीं ना कहीं नेता एवं अधिकारियों के बीच जो साठगांठ होती है, प्रशासन के बीच साठगांठ होती है, मिल मिलाप होता है, बातचीत होती है, उठना बैठना होता है, दोस्ताना रिलेशनशिप जो होता है, और कहीं ना कहीं बढ़ता चुनावी खर्च, राजनीतिक इच्छा शक्ति का अभाव, ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं राजनीतिक स्तर पर वो कारण है जो भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती है। प्रशासनिक कारण क्या है जिससे भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलता है? जटिल नौकरीशाही प्रणाली, कठोर नियमों और जटिल जिस तरह से प्रतिक्रियाएं या लिखित कार्रवाई से घिरी हुई होती है। भारत में जिस तरह से सबों को नौकरी चाहिए, जितने भी व्यक्ति हैं पढ़े लिखे, उनको सब के सबको नौकरी चाहिए। और नौकरी लेने के लिए कठोर नियम, जटिल प्रतिक्रिया, जटिल प्रोसेस, लिखित कार्रवाई से घिरे होने के कारण अधिकांश व्यक्ति इन प्रतिक्रियाओं से परेशान होकर जल्दी से अपना कार्य करवाने के लिए, रिश्वत देने के लिए बाध्य हो जाते हैं, यानी रिश्वत देने के लिए तैयार रहते हैं। इस वजह से शासकीय कर्मचारी भी धीरे धीरे रिश्वत लेने देने लग जाते हैं। और उसके तो एक वजह से जटिल नौकरशाही प्रणाली भी एक बहुत बड़ा कारण है भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए। कम वेतनमान, भ्रष्टाचार का एक बड़ा कारण शासकीय कर्मचारियों को कम वेतन देना भी है। मार वेतन भोगियों पर पड़ने से वे अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भ्रष्टाचार में लिप्त हो जाते हैं और वो साइड से कोई इनकम करने का जरिया बनाते हैं और कहीं ना कहीं वो पैसे लेन देन करने के भोगी हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं कम वेतनमान भी बहुत बड़ा कारण है भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए।
वैधानिक कारण क्या है? भ्रष्टाचार रोधी कानूनों का प्रवाही क्रियावंश नहीं होने का कारण भी एक बहुत बड़ा कारण जो भ्रष्टाचार को भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती है। भ्रष्टाचार के निवारण हेतु बनाए गए जो नियम कानून हैं उससे आशावाद होकर के लोग कंप्लेन करते हैं, एफआईआर करते हैं किसी भी अधिकारी या किसी भी उच्च पद पर रहने वाले कर्मचारी पर, तो उस व्यक्ति को कहीं ना कहीं न्याय नहीं मिल पाता है, वो थक हार के बैठ जाते हैं। इससे समाज में कहीं ना कहीं गलत मैसेज जाता मिलता है। इस वजह से भ्रष्टाचारियों को अलग-अलग रास्ते बनाने का मौका मिलता है। जटिल न्याय प्रतिक्रिया भी जटिल न्याय प्रतिक्रिया भी कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार को जन्म देता है। भारत में न्याय प्रतिक्रिया बहुत ही जटिल है। इस कारण से भ्रष्टाचार में लिप्त व्यक्ति मामलों को लंबा खींचते हुए बच निकलते हैं। इस प्रकार भारत की न्याय प्रणाली का भ्रष्टाचार के मामलों का शीघ्र निपटारा करने में असफल रहना भी भ्रष्टाचार को बढ़ावा देता है। कठोर कानून का अभाव भी भ्रष्टाचार को जन्म देता है, उसे बढ़ावा देता है। भारत में भ्रष्टाचार निवारण हेतु बनाए गए कानून एवं नियमों में अल्प सजा का प्रावधान है, जो कि नहीं होना चाहिए। सजा की न्यूनतम संभावना की प्रवृत्ति के कारण भ्रष्टाचारियों को कानून का भय नहीं है और इसके कारण और इसके कारण वो लगातार एक गलती के बाद दूसरी गलती करता जाता है। कठोर कानूनों का अभाव के कारण भी भ्रष्टाचार को जन्म दिया जाता है, उसे बढ़ावा दिया जाता है। अगर सरकार भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई करने लग जाए तो वो काम करने से लोगों को डर लगेगा और कम से कम वो व्यक्ति अपने जीवन में दोबारा वो कार्य को अंजाम नहीं देगा। लेकिन कहीं ना कहीं कठोर कानूनों के अभाव के कारण रेपिस्ट को, मर्डरर को, भ्रष्टाचारियों को अलग-अलग रास्ते दिखते हैं और एक बार में, और वो एक बार नहीं अनेकों बार उसी कार्य को करते हुए पाए जाते हैं। और भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने वाली सबसे बड़ा कारण जो है सरकारी कर्मचारियों को दिया गया अनुचित संरक्षण। भारतीय संविधान में कुछ अनुच्छेद हैं, जैसे कि अनुच्छेद 310, अनुच्छेद 311 में सरकारी कर्मचारियों को संरक्षण संबंधित प्रावधान है। ये उपलब्ध भ्रष्ट कर्मचारियों पर प्रभावी ढंग से कार्रवाई करना कठिन बना देता है। इस वजह से कहीं ना कहीं सरकारी कर्मचारियों को दिया गया अनुचित संरक्षण जो है भ्रष्टाचार को जन्म देता है। तो आइए अब हम जानते हैं कि किस तरह से भ्रष्टाचार को रोकें, भ्रष्टाचार को रोकने के लिए क्या उपाय है। Stop corruption.
इसलिए रोकना ज़रूरी है कि कहीं ना कहीं समाज में भ्रष्टाचार की वजह से दुष्प्रभाव बढ़ रही है और भाई भाई का नहीं रहा, समाज में असमानताएं बढ़ रही है, समाज में असंतोष बढ़ रही है, यानी ज़्यादा ज़्यादा कमाएं, ज़्यादा बनाएं, रोज़गार पाएं, संतोष लोगों को नहीं मिल रहा है। कहीं ना कहीं समाज में लोक कल्याण में कमी आ रही है, सामाजिक न्याय नहीं मिल पा रहा है इस करप्शन की वजह से। राजनीतिक स्तर पर इस करप्शन के चलते भ्रष्टाचार, बढ़ते भ्रष्टाचार की वजह से राष्ट्रहित को हानि पहुंच रही है। आपको बता दें कि राष्ट्रहित में भ्रष्टाचार कहीं से भी सही नहीं है। कहीं ना कहीं शासन प्रशासन के प्रति अविश्वास फैल रहा है, वो विश्वास प्रशासन से जनता नहीं कर पा रही है इस बढ़ते भ्रष्टाचार की वजह से। सेवा में गुणवत्ता का अभाव आ रहा है इस भ्रष्टाचार की वजह से। प्रशासन की तरह से समझ लीजिए प्रशासनिक कुशलता में भी कमी आ रही है। प्रशासन जितना जनता को काम करना चाहिए उतना नहीं कर पा रही है। जनता के लिए जो काम करना चाहिए उन्हें अपना पावर का इस्तेमाल करना चाहिए, वो कहीं ना कहीं अपने तक ही सीमित रख रही है, धन तक ही सीमित रख रही है। इस वजह से बढ़ते भ्रष्टाचार में कहीं ना कहीं आर्थिक प्रभाव बहुत पड़ रहा है लोगों को। ये जानते हैं वो तरीकों को जिससे बढ़ते भ्रष्टाचार को लगाम लगाया जा सकता है, यानी कि वो तरीके जिससे भ्रष्टाचार को रोका जा सकता है, भ्रष्टाचार को रोकने के उपाय जो कहीं ना कहीं भारत सरकार उस नियमों को, उस उपाय को अपनाती है, तो मैं गारंटी से कह सकता हूं कि भ्रष्टाचार को कुछ हद तक कंट्रोल किया जा सकता है, रोका जा सकता है। तो आइए जानते हैं कि वो क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहली बात कि सेवा शर्तों को आकर्षक बनाए जाएं। भ्रष्टाचार को कम करने के लिए सबसे पहला कदम सेवा शर्तों को आकर्षक बनाया जाए। जी हाँ, सरकारी कर्मचारियों के वेतन में महंगाई के अनुरूप समय समय पर सुधार किए जाने की आवश्यकता है। यदि अधिकारियों कर्मचारियों को अच्छे वेतन दिए जाएंगे तो वो भ्रष्ट तरीकों से आर्थिक लाभ या धन प्राप्त करने की कोशिश ही नहीं करेंगे। इस तरह से भ्रष्टाचार को कम करने के लिए सेवा शर्तों को आकर्षक बनाया जाए। इसलिए मैं भारत सरकार से रिक्वेस्ट भी करना चाहता हूं कि भ्रष्टाचार की समाप्ति के लिए सेवा शर्तों को आकर्षक बनाने की आवश्यकता है। दूसरी जो चीज है वो भारत सरकार को बड़ा कदम उठाना चाहिए बढ़ते भ्रष्टाचार को रोकने के लिए, वो है प्रशासनिक प्रक्रियाओं को सरल किया जाना चाहिए।
क्योंकि भ्रष्टाचार का एक प्रमुख कारण प्रशासनिक क्रियाकलापों का जटिल एवं कठिन होना भी है। अत्यधिक औपचारिकताओं एवं कागजी कार्रवाइयों के कारण कार्यों में अनावश्यक विलंब होता है। लोग अनावश्यक देरी या उत्पीड़न से बचने के लिए प्रशासनिक अधिकारियों को घूस देते हैं। अतः इस समस्याओं से निपटने के लिए प्रशासनिक प्रतिक्रियाओं को सरल, पारदर्शी एवं जन सहयोगी बनाए जाने की आवश्यकता है। और मैं ये उम्मीद से कह सकता हूं कि प्रशासनिक प्रक्रियाएं जब सरल हो जाएंगी, लोगों को त्वरित न्याय मिलने लग जाएगा, तो वो कहीं ना कहीं लोग अपने पैसे को संजोएगी, घूस देने में बर्बाद नहीं करेगी और इस तरह से देश में बढ़ते हुए भ्रष्टाचार को कम किया जा सकता है। और तीसरी बड़ी चीज़ जो बढ़ते भ्रष्टाचार को रोकने के लिए भारत सरकार को बड़ा कदम उठाना चाहिए वो है नैतिक संहिता एवं आचरण संहिता को स्थापित करना। 100% प्रशासनिक अधिकारियों एवं नेताओं के लिए आचरण संहिता को लागू किया जाना चाहिए। इसका मतलब यह है कि राजनेताओं का आचरण सर्टिफिकेट बनना चाहिए। कोई भी पॉलिटिक्स में आए, बिना आचरण सर्टिफिकेट के उनका प्रवेश वर्जित होना चाहिए। प्रशासन की रेटिंग होना चाहिए, जनता उसे रेटिंग करे। जनता को यह हक होना चाहिए कि प्रशासन अच्छा है बुरा है उसके बारे में लिखित तौर पर बताए। प्रशासनिक क्षेत्र में स्वयं विवेकी शक्तियों से प्रशासन के निचले स्तरों पर प्रशासन के निचले स्तरों पर भ्रष्टाचार की संभावना बढ़ती है। इसलिए सरकारी कर्मचारी और लोक सेवक लोगों को रिश्वत देने के लिए मजबूर हो जाते हैं। इसलिए स्वयं विवेकी से निर्णय करने को न्यूनतम किया जाना चाहिए, स्वयं विवेकी शक्तियों को कम करना चाहिए। स्वयं विवेकी शक्तियों और स्वयं विवेकी से निर्णय करने का क्या मतलब? अब जरा फिर से समझिए कि प्रशासनिक क्षेत्र में जो प्रशासन होते हैं वो कहीं ना कहीं निचले स्तरों पर भ्रष्टाचार की संभावना बढ़ती है। ये देख लीजिए, थाना स्तर पर थाना भी है, उसका बड़ा बाबू है, दरोगा है, उसके बाद एसपी है। और जरा देखें सबसे ज़्यादा कोई कमाता है तो थाना प्रभारी कमाता है, बड़ा बाबू छोटा बाबू। जो निचले स्तर के जो अधिकारी है, प्रशासन है, वो बहुत ज़्यादा है, समझिए कि भ्रष्टाचार करते हैं।
इसलिए भी करते हैं कि वो स्वयं निर्णय ले लेते हैं कि अच्छा ठीक है, ये कर दूंगा, मैं वहाँ तक नहीं पहुँचने दूंगा, एसपी तक नहीं जाने दूंगा, थाना तक ही सीमित रखूँगा, ठीक कर दूंगा, बदल दूंगा, इस तरह की भाषा का प्रयोग करके और कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार को जन्म देते हैं। तो ये स्वयं बदलने की प्रक्रिया कहीं ना कहीं समझ लीजिए कि स्वयं निर्णय लेने की वजह से हो रही है, अपने बुद्धिमत्ता का प्रयोग करने की वजह से हो रही है। तो कहीं ना कहीं किसी चीज़ को बदलने से पहले ऐसा नियम होना चाहिए कि एसपी से पूछताछ जरूरी हो, डीएम से पूछताछ वार्तालाप जरूरी हो। स्वयं विवेकी शक्तियों को कम करना आवश्यक है अगर भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म करना है तो। जनता को इसके दुष्प्रभावों के प्रति जागरूक करना भ्रष्टाचार को नियंत्रित करने के लिए सबसे प्रभावी उपाय है। नहीं, यदि जनता भ्रष्टाचार की भागीदारी नहीं बनेगी और नहीं भ्रष्टाचारियों को सहन करेगी तो इससे भ्रष्टाचार में कमी आएगी ही आएगी, क्योंकि लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देशों में जनता का भ्रष्टाचार के विरुद्ध जागरूक होना भ्रष्टाचार को नियंत्रण करना है। तो आप समझ गए, यानी भारत सरकार को अगर भ्रष्टाचार बढ़ते भ्रष्टाचार को कम करना है तो जन जागरूकता को बढ़ावा देना पड़ेगा और ये आवश्यक भी है। इसके बगैर भ्रष्टाचार को खत्म नहीं किया जा सकता है। जन जागरूकता को बढ़ावा देना अव्वल है। देश के बढ़ते भ्रष्टाचार को कम करने के लिए पांचवा स्तंभ जो है वो है उच्च नैतिक प्रशासनिक मूल्यों को बढ़ावा देना। भ्रष्टाचार निवारण हेतु ब्रिटेन की जो लोन समिति द्वारा अपनी रिपोर्ट्स में प्रस्तुत सात सिद्धांत है, उसे कहीं ना कहीं सातों सिद्धांत को फॉलो करके हम काफी हद तक देश में बढ़ रहे भ्रष्टाचार को कम कर सकते हैं। सातों सिद्धांत क्या है? पहला निस्वार्थ था, दूसरा सत्यनिष्ठा, तीसरा वस्तुनिष्ठा, चौथा उत्तरदायित्व, पांचवा पारदर्शिता, छठा ईमानदारी और नेतृत्व। ये सातों सिद्धांत को अपनाकर कहीं ना कहीं हम बढ़ते बढ़ते भ्रष्टाचार को धूल चटा देंगे। और अगला और लास्ट कदम भारत सरकार को यह उठाना चाहिए कि ये जितने भी सात स्तंभ है ना, उसे ईमानदारी से फॉलो करने के लिए अवार्ड देना चाहिए, ताकि लोगों में एक कंपटीशन की भावना आए और वो शौक से ईमानदार बनना पसंद करें। क्योंकि कहते हैं ना, कहीं ना कहीं ईमानदारी का कोई मोल नहीं होता है। इस तरह की जो दुर्लभ कमजोर सोच जो है समाज में कहीं ना कहीं पनपती हुई नजर आ रही है, आशंका पैदा करती हुई नजर आ रही है कि ईमानदारी का कोई मोल नहीं होता है।
ईमानदारी करने वालों के साथ हमेशा बुरा होता है, ईमानदार लोग ही हमेशा मारे जाते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें ज़रूरत है, ये सारे आशंका भरी जितने भी वाक्य फैल रही हैं, जो समाज को गलत मैसेज देने का काम कर रही है, इसको दबाने के लिए, इसे हटाने के लिए ईमानदारी से जुड़े अच्छे शब्द, अच्छे वाक्य का निर्माण करें और अच्छा मैसेज देने का कार्य करें। और जब हम ईमानदार और जब हम ईमानदारी से काम करने वाले को अवार्ड देंगे तो समाज को एक अलग मैसेज मिलेगा। निष्ठा भाव से काम करने और न्यायपूर्वक काम करने के लिए जब हम अवार्ड देंगे तो समाज को एक खूबसूरत मैसेज मिलेगा। और इस तरह से, इस तरह के प्रयास से हम देश में बढ़ते हुए भ्रष्टाचार को कम कर सकते हैं। और सरकार को क्या-क्या उपाय करना चाहिए जिससे भ्रष्टाचार कम हो, और ये सारी चीज़ें सरकार को करनी ही चाहिए। सूचना का अधिकार एवं नागरिक घोषणा पत्र के लिए जन जागरूकता बढ़ाना चाहिए, ई गवर्नेंस को बढ़ावा देना चाहिए, भ्रष्टाचार संबंधित मुकदमों की कार्यवाही में तीव्रता लानी चाहिए, भ्रष्टाचार के संबंधित जो भी एफआईआर आई हैं उसकी त्वरित न्याय होनी चाहिए, सत्यनिष्ठ अधिकारियों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, भ्रष्टाचार रोकने के लिए मीडिया को सक्रिय करना चाहिए, लोक सेवकों में भ्रष्टाचार के प्रति विरोध की भावना विकसित की जानी चाहिए, अधिकारियों की निगरानी संबंधी भूमिका पर पुनः जोर देने जाने की आवश्यकता है। प्रत्येक अधिकारी, कर्मचारी, राजनेता, शिक्षक, शिक्षिका और यहां तक के स्टूडेंट सबको साल में एक रिपोर्ट तैयार करके देनी चाहिए, जिस रिपोर्ट में बिहार सरकार, भारत सरकार उनसे पूछे कि आपने एक सालों में भ्रष्टाचार नियंत्रण हेतु क्या उपाय किए, और जिस किसी का उपाय बेहतर हो उसे प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। तब जाके भारत में कहीं ना कहीं बढ़ते भ्रष्टाचार के कर्व में गिरावट आएगी। भ्रष्टाचार को अगर मुक्त करना है जड़ से तो कड़ा नियम होना चाहिए, कड़ा नियम, वो नियम बन जाए। उस नियम के लिए भी एक नियम होना चाहिए कि नियमों के उल्लंघन पर त्वरित व उचित दंड का प्रावधान सुनिश्चित किया जाना चाहिए। तब देखिए ना कि भ्रष्टाचार कैसे नहीं रुकता है।
और मुझे लगता है कि अभी तक आप ये जान चुके हैं कि भ्रष्टाचार किसे कहते हैं, भ्रष्टाचार क्या होता है, भ्रष्टाचार को बढ़ाने वाले कौन-कौन से कारण हैं, इससे किस तरह से हमारे समाज पर इम्पैक्ट पड़ रहा है, आर्थिक लेवल पर भी हम कमज़ोर हो रहे हैं, सामाजिक लेवल पर भी, कहीं ना कहीं स्टेट लेवल पर भी, और देश तो इससे परेशान है ही। और इसके दोषी कहीं ना कहीं राजनेता भी हैं, इसके दोषी कहीं ना कहीं हम भी हैं, हमारा समाज भी है, बढ़ती जनसंख्या भी है। तो ये एक दिन में कम नहीं किया जा सकता है, लेकिन एक न एक दिन कम किया जा सकता है। जो मैंने उपाय बताए हैं, अगर सरकार उस पर कदम उठाए, हम लोग अगर जागरूक हो जाएं तो। अब मैं बता दूं कि इसे कम करने के लिए मीडिया जगत में जितने भी लोग हैं, अगर करप्शन पर बोलना शुरू कर दे तो ये बहुत जल्द कम हो सकता है। और ग्राउंड रिपोर्टिंग, ग्राउंड जीरो पर जाकर रिपोर्टिंग करना, यानी बनती हुई भवन को दिखाना, बनता हुआ रोड को दिखाना, नदी नाले को दिखाना, स्कूल दिखाना, स्कूल की पढ़ाई दिखाना, शौचालय कहाँ खराब है, कहाँ जर्जर व्यवस्था है, स्वास्थ्य स्वास्थ्य व्यवस्था को दिखाना, अस्पताल को दिखाना, और कहीं ना कहीं हर चीज़ का सबूत बनाना, जासूस बन के लोगों का पर्दाफाश करना, एक पत्रकार के बिना, यानी कि बिना पत्रकार के मदद लिए अगर सरकार चाहेगी कि भ्रष्टाचार खत्म हो जाए, इम्पॉसिबल। इसलिए मैंने कहा था कि पत्रकार को आज़ादी मिलनी चाहिए भ्रष्ट लोगों के खिलाफ लड़ने की। और भ्रष्ट अधिकारी, मंत्री, संतरी जिसके खिलाफ भी अगर लड़ा जा रहा है, उस लड़ने वाले को एक प्रोटेक्शन मिलना चाहिए और कार्रवाई की त्वरित जांच, त्वरित न्याय का व्यवस्था करना चाहिए। टाइम न दिया जाए, त्वरित न्याय की व्यवस्था होनी चाहिए।
तो यहाँ तक वीडियो में आपने सीख लिया पूरी तरह से कि भ्रष्टाचार क्या होता है, भ्रष्टाचार के कारण क्या-क्या होते हैं, भ्रष्टाचार कैसे फलता है, किस तरह से समाज में दुष्प्रभाव बढ़ रहे हैं। मैं इस वीडियो के अंत में आपसे एक आग्रह करूंगा कि इस वीडियो के अंत में आज आप मुझसे वादा कीजिए कि आज के बाद कम से कम साल, दो साल, तीन साल में गिनती के दस, पंद्रह, बीस, बीस तो आंकड़ा लेके चलते हैं, बीस ऐसे एक्टिविटीज़ करेंगे आप, आपके ज़रिए होना चाहिए जो भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के उपाय हों। मैं भी आपसे वादा करता हूं कि मेरे नज़रों के सामने, मेरे पत्रकारिता में और निजी लाइफ में अगर कोई भ्रष्टाचार करेगा तो मैं उसका समझिए कि ईंट से ईंट बजा के रख दूंगा। मेरे नज़रों के सामने अगर कोई भ्रष्टाचार करेगा तो मैं आपसे वादा करता हूं कि मैं उस भ्रष्टाचारी को होते हुए रोकने का प्रयास करूंगा और आप लोगों को दिखाने का प्रयास करूंगा। दूसरी चीज़ मैं बताऊंगा कि मैं पत्रकारिता, आपको मैं बताया था कि मैं पत्रकारिता शुरू क्यों किया, तो कहीं ना कहीं मैं पत्रकारिता इसीलिए शुरू किया क्योंकि मैं चाहता हूं कि मेरा जीवन जो है आ, किसी अच्छे काम में लगे, मैं किसी का गुलाम ना बनूं। जिस तरह से अभी राजनीतिक क्षेत्रों में शासन, प्रशासन, शिक्षक, शिक्षिका और बच्चों को शिक्षा ना दे करके और बीमार को सही इलाज ना दे करके कहीं ना कहीं सबको गुलाम बना करके और राजनेता रखे हुए हैं। अगर वो अकेले चाह जाए तो राजनेता अगर अकेले चाह चाह जाए तो भ्रष्टाचार जड़ से ख़त्म हो सकता है। और दूसरी नंबर बात, अगर राजनेता ये भी चाह जाए कि वो खुद ना करके, खुद एक्टिविटीज़ ना करके सिर्फ और सिर्फ इतना प्रयास कर दे कि सीबीआई को, प्रशासन को वो छूट दे दे जिससे भ्रष्टाचार को ख़त्म करने में उनको कोई बाधा ना आए, है ना। इस तरह के प्रयास से भी और जनता जागरूकता के प्रयास से भी बहुत सारे इवेंट्स करवाना शुरू कर दे, जिस वजह से जनता खुद ब खुद, कौन चाहता है कि पैसा बर्बाद हो, कोई नहीं चाहता। हर कोई तो पैसा कमाना बचाना ही चाहता है। तो कौन चाहेगा कि मैं मेरे काम के लिए, मेरा जो काम होने वाला है उसके लिए मेरे पैसे खर्च हो जाए। हर कोई चाहेंगे कि काम भी हो जाए और पैसे भी बच जाए। तो जनता को जागरूकता करने के लिए अभियान करना शुरू कर दे तो मैं समझता हूँ कि सत्तर अस्सी परसेंट तो ऐसे ही देश से भ्रष्टाचार ख़त्म हो जाएगा। तो मैंने वादा किया और आप भी मुझसे वादा करें। और मैं बताता हूँ कि मैं इसीलिए पत्रकारिता के फील्ड में आया और दूसरी नंबर बात, अपने चैनल का नाम सच बात रखा। बहुत सारे लोग मुझ पर भी कमेंट करते हैं और करते रहेंगे। मैं जब काम करूंगा तो अच्छे बुरे लोग मिलते ही रहेंगे, काम नहीं करूंगा, छोड़ दूंगा तो अच्छे बुरे भी नहीं कहेंगे और अच्छे बुरे लोग भी नहीं मिलेंगे। तो रियलिटी है ये, काम करता रहूँगा तो मिलते रहेंगे, उसको झेलते हुए अपना काम है काम करते रहना। और काम करते हुए मैं कोशिश करूँगा कि काम करते हुए ही मैं पाया जाऊँ, जब भी पाया जाऊँ, और अपना जीवन किसी अच्छे काम में लगाऊँ। अब चलिए मैं थोड़ा सा पत्रकार और पत्रकारिता पर रोशनी डालता हूँ कि पत्रकार क्या होता है, पत्रकारिता क्या होता है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे पत्रकार अभी घूम घूम रहे हैं, जिसमें युवा पत्रकार बहुत संख्या में हैं। और आपने कुछ साल पहले ये भी अनुभव किया होगा कि पत्रकारिता और जो पत्रकार थे, अखबार थे, यानी न्यूज़ सुनने का जो माध्यम था, कहीं ना कहीं आज से कुछ साल पहले वो अखबार के ज़रिए हुआ करता था, बहुत प्रचलन में था अखबार। उसके बाद ऑडियो का रूप लेकर के रेडियो आया, कुछ सालों बाद समझिए कि टीवी आया, और अभी डिजिटल मीडिया होने की वजह से, सोशल मीडिया होने की वजह से डिजिटल पत्रकार अभी प्रचलन में है। हर जगह जगह पर आपको डिजिटल पत्रकार यानी युवा पत्रकार जो आपको दिख रहे हैं वो डिजिटल पत्रकार की श्रेणी में आते हैं। अब कहना यह है कि ये दौर है मेरे दोस्त, पहले टीवी कहीं कहीं हुआ करता था, उससे लोग ऐसे कहीं ना कहीं दुर्घटना को सुनते थे, देखते थे और उससे पहले रेडियो के माध्यम से खबर को सुनते थे। और अब हर एक आदमी के पास मोबाइल है, यानी अपना अपना टीवी, अपना अपना रेडियो हर लोगों के पास है। तो कहीं ना कहीं अब डिजिटल मीडिया भी अपने अपने क्षेत्र को लेकर के कोई स्टेट लेवल पे बात कर रहा है, कोई डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बात कर रहा है, कोई अपने गांव की चीज़ों को दिखा रहा है। तो ये भी एक अच्छी चीज़ें हैं। और हम लोकतांत्रिक देश में रहते हैं, संविधान हमें इजाज़त देता है कि कोई भी बुरा काम हो रहा है तो हमें चाहिए कि उस पर बोले। तो मैं अपने राइट के ज़रिए अगर मुझे समझिए लाइसेंस भी नहीं मिलता है तो लोकतांत्रिक जो हमारा समझिए अधिकार है, जो बोलने का आज़ादी है, उस बिना पर तो मैं बोलूँगा ही। और कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के लिए लोकतांत्रिक सिर्फ और सिर्फ लोग अपनी इच्छा शक्ति और अपना जो है उसका राइट है, अधिकार, अगर वो सीख ले, जान ले, तो कहीं ना कहीं अपने हक की लड़ाई तो लड़ ही सकता है, अपने साथ होने वाली बुराई को न्याय में बदल सकता है, है ना, अपने साथ होने वाले अन्याय को भी न्याय में बदल सकता है। तो ये भी एक तरीका है। तो इसीलिए बहुत सारे पत्रकार जो हैं डिजिटल मीडिया बन करके अपना रोज़गार चला रहे हैं और काम कर रहे हैं। एक कमेंट आया था, मैं उसके माध्यम से पत्रकारिता समझाने का प्रयास करता हूँ। एक कमेंट आया था जिसमें लोग बताए कि पत्रकारिता जो अभी युवा चल रहे हैं सबको कहीं ना कहीं मनीष कस्यप बनने की चुल मची है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर किसी पत्रकार को मनीष कस्यप बनने की चुल मची है तो क्यों ना मचे। अगर वो मनीष कस्यप जो बिहार को ब्रांड बनाने की बात करता है, हाँ, तो वो मनीष कस्यप बनने की चुल क्यों नहीं मचे? वो मनीष कस्यप जो भ्रष्टाचार मिटाना चाहता है, कहीं ना कहीं जो भ्रष्टाचारी है उसको सज़ा दिलवाना चाहता है, कहीं ना कहीं दिशा निर्देश देना चाहता है कि अच्छे काम को बढ़ावा दिया जाए, भ्रष्टाचार को ख़त्म किया जाए, बिहार को ब्रांड बनाया जाए, बिहार की मांग लेकर के आते हैं, अन्याय के साथ न्याय की मांग रखते हैं। तो ऐसे मनीष कस्यप बनने की किसी को चुल मची है तो वो तो चुल सही है। मैं कमेंट करने वालों को एक सुझाव देना चाहूँगा कि अगर किसी को चुल नहीं मची है तब प्रॉब्लम है। अगर अपने गांव को बदलने की चुल नहीं मची है, खुद को पत्रकारिता हो या किसी स्थान पर रखकर रोज़गार दिलाने की समझिए कि चुल नहीं मची है, खुद को खुद के द्वारा अपने आप को ब्रांड बनाने की, समाज को ब्रांड बनाने की, बिहार को ब्रांड बनाने की या अपने देश को विश्व लेवल पर ब्रांड बनाने की अगर किसी को चुल नहीं मची है तब प्रॉब्लम है। अगर किसी को चुल मची है एक मनीष कस्यप बड़े पत्रकार बनने की, एक मनीष कस्यप जो अच्छे व्यक्ति हैं, एक इंजीनियर है वो बनने की, तो कहीं ना कहीं ये चुल सही है और सबों को मचना चाहिए मेरे अनुसार। अब मैं बता दूं कि मनीष कस्यप पत्रकार हैं तो वो कैसे पत्रकार हैं। देखिए, वो अच्छे पत्रकार हैं और कहीं ना कहीं मैं उनके अंदर जो क्रोध है वो हर जगह सही दिशा में प्रयोग में आता है, लेकिन कहीं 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 ना कहीं मुझे भी लगता है कि उनका जो क्रोध है वो कुछ ज़्यादा है और उसके कहीं ना कहीं मैं निगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ता हुआ पत्रकारों पर नज़र आ रहा है। वो तो बच जा रहे हैं, लेकिन उनको फॉलो करने वाले जितने भी पत्रकार हैं उन्हीं के रास्ते पर चलने की कोशिश में उनके निगेटिव बातों को फॉलो करके फंस जा रहे हैं। जैसे कि मैं बता दूं कि मनीष कस्यप जी में एक आदत सी है कि वो अपना निजी राय बहुत देते हैं, जबकि पत्रकारिता में हर पत्रकार को अपना निजी राय देने से बचना चाहिए। और राजनीतिक स्तर पर जुड़ी हो या आपकी निजी राय तो उससे तो दूरी बनानी ही चाहिए, क्योंकि हर पत्रकार को अपना निजी राय नहीं देना चाहिए। और कोशिश करना चाहिए कि जो फैक्ट्स है, जो सवाल है, अपनी निजी राय भी उसको तोड़ मरोड़ के सवाल में परिवर्तित करके पूछा जाए, ताकि अपने ऊपर उंगली ना उठे। क्योंकि आप एक वीडियो बना रहे हैं, अपना एक सबूत बना रहे हैं, आपकी कोई भी एक्टिविटीज़, निगेटिव चीज़ या ऐसी कोई चीज़ जो समाज को गलत मैसेज देता हो, वो प्रयास करना चाहिए कि वो कैमरे में कैद ना हो, है ना। तो पत्रकार को अपना निजी राय देने से रोकना चाहिए। मैं, मैं इन पत्रकारों से आग्रह करना चाहूँगा कि वो अच्छे पत्रकार हैं मनीष कस्यप जी, उनके तरफ बने, बिल्कुल बने, लेकिन टू कॉपी करने का प्रयास नहीं करें, क्योंकि टू कॉपी करने प्रयास करने वाले लोग हमेशा कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं। आप उनकी तरफ बने और उनसे अच्छा बन के दिखाएं। उनकी जो निगेटिविटी है उनको साइड में रखते हैं। बहुत सारी निगेटिविटी है, मैं गिनाना अगर चाहूँ तो मैं दस पंद्रह तो गिना ही सकता हूँ, लेकिन किसी और वीडियो में। और उनकी पॉजिटिविटी अगर मैं गिनाना चाहूँ तो शायद सैकड़ों गिना सकता हूँ। तो सैकड़ों जो पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी है उनको फॉलो किया जाए, और जो कुछ ख़राब चीज़ें भी हैं उनमें उनको छोड़ करके पत्रकारिता में आगे बढ़ा जाए। तो पत्रकार और पत्रकारिता का यही मतलब है। मनीष कस्यप के बारे में भी कुछ जब मैंने परिभाषा दिया मनीष कस्यप का, ये कहीं ना कहीं आप समझ गए होंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। मेरा जहाँ तक अनुभव करता है कि कोई भी कितना भी कॉपी कर ले, अगर एक स्वरूप रचने वाला किसी व्यक्ति का नकल करता है तो मैं गारंटी से कहता हूँ कि हूबहू नकल नहीं कर सकता है। कोई सौ परसेंट नकल को देख करके अगर नकल कर रहा है तो सौ परसेंट नहीं, ninety nine point nine percent वो नकल कर सकता है। एक आध परसेंट तो कहीं ना कहीं वो छूट ही जाती है, उनसे भी छूट जाती है जो हम लोगों को पैदा किया है। आपने देखा होगा कि एक साथ एक ही टाइम में दो जुड़वे बच्चे होते हैं, लेकिन दोनों अलग अलग। तो कहीं ना कहीं ये सिद्ध होता है कि कॉपी पेस्ट करने में अंतर होता है, बहुतों का अंतर होता है और कभी-कभी कम का अंतर होता है। तो किसी के तरह कॉपी करने से बेहतर है कि आप जैसे हैं उसमें सुधार ला करके, आप अपनी कमी, अपने अंदर की कमी को सुधार ला करके खुद को निखारिए, खुद को ब्रांड बनाइए। किसी को कॉपी करना क्यों? और ये भी बात सच है कि आप जब मनीष कस्यप की कॉपी करेंगे तो कॉपी तो वो नहीं कर पाएंगे, उनकी कॉपी कोई भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो घटनास्थल पर पहुंचने से पहले बहुत सारी तैयारी करते हैं। जो भी जानकारी है उससे घटनास्थल से जुड़ी हुई उससे पहले इकट्ठे करते हैं, उसके बाद उन्हें क्या-क्या बोलना है वो कहीं ना कहीं दिमागी लेवल पर सोचते हैं, इमेजिन करते हैं, उसके बाद कितनी जोश में बोलना है, इमोशनल बोलना है, धीरे बोलना है या जोर से बोलना है, वो तय करते हैं। फिर जाके पत्रकारिता के लिए कैमरा ऑन करते हैं। अगर आपको कॉपी ही करना है तो सबसे पहले मैं आपको एक एडवाइस दूंगा जो कि फ्री होगी। फ्री एडवाइस मेरा ये होगा कि आप जो भी घटनास्थल पर पहुंचे सबसे पहले उसके बारे में आप रिसर्च करें और अध्ययन करें, है ना। और क्या क्या बोलना है, कैसे बोलना है, सबसे पहले क्या बोलना है वो देखते हुए अंत अच्छा करें। देखिए कि आप मनीष कस्यप से अच्छा पत्रकारिता करेंगे। और ये सब कर भी लेंगे ना मेरे दोस्त, ये सब कर भी लेंगे, आप तैयारी भी करके जाइएगा, आप रिसर्च भी करके जाइएगा, अच्छा बोल के भी आइएगा, फुल मोटिवेशन में आइएगा, लेकिन वीडियो नहीं चलेगा फिर डीमोटिवेशन हो जाइएगा, आप डीमोटिवेट हो जाइएगा। क्यों? क्योंकि वीडियो नहीं चला भाई, इतना मेहनत हो गया, इतना खर्चा हो गया, तो डीमोटिवेट नहीं होना है। यहाँ डीमोटिवेट का कोई जगह ही नहीं है। दुगने मेहनत से उससे भी ज़्यादा प्रयास करना है किसी अलग कंटेंट के लिए, क्योंकि अब आप जब पैर जमा दिए हो ना मेरे दोस्त, तो फिर इसे पीछे हटने का कोई फ़ायदा नहीं। अगर लोग बोलते हैं कि मनीष कस्यप बनने की चुल मची है तो मची है। अरे भाई, खूब स्वयं रोजगार बना रहे हो मेरे दोस्त। अगर आज के आज पैसा अगर आपको चाहिए तो फिर मजदूरी कर लो, वो बेस्ट ऑप्शन है। इतना बड़ा फील्ड अपने लिए चुने हो तो इसमें तो टाइम लगेगा। और पत्रकारिता मतलब बिजनेस, याद रखिए, पत्रकारिता मतलब बिजनेस। पत्रकारिता एक बिजनेस होती है। पत्रकार जो होता है वो बिजनेस ऑनर होता है, इस बात को समझें। आप जो कर रहे हैं पत्रकारिता वो बिजनेस है, बहुत रिस्क भरा बिजनेस है, कदम कदम पर रिस्क है। किसी के बारे में बोलना, किसी को एक्सपोज करना, किसी का जासूस बनना या किसी की बुराई को दुनिया के सामने ला देना, ये बहुत बड़ा और ख़तरनाक रिस्क भरा बिजनेस है, याद रखेंगे। सबसे पहले पत्रकार, मीडिया जगत के जितने भी एंकर्स हैं, एडिटर्स हैं, क्रिएटर हैं, जो भी इस लाइन से जुड़े हैं, सबको दिल से नमन और बधाई मैं इसलिए देता हूं क्योंकि आपने ऐसा काम चुना है जो बधाई के पात्र है, जो सम्मान के पात्र है, और यही वो काम है जिससे कहीं ना कहीं समाज का सुधार होगा। कभी कभी ज़माना हुआ करता था कि दादागिरी चलती थी, फिर दौर बदला तो बापगिरी भी चली, और अभी वो दौर है जहां नेतागिरी चलती है और लेकिन उसकी भी किसी से फटती है तो वो पत्रकार है, मीडियागिरी है। और मीडियागिरी का दौर अब बदलने वाला है मेरे दोस्त, और आपको बहुत जल्द ये देखने को मिल जाएगा कि एक पत्रकार समाज को सुधारेगा, एक पत्रकार होते हुए मुखिया भी बनेगा, एक पत्रकार सरपंच भी बनेगा, और एक पत्रकार कहीं ना कहीं अपने स्टेट का मंत्री भी बनेगा, याद रखेंगे। और जब ऐसा हुआ तब मीडियागिरी चलेगा और कुछ नहीं। लेकिन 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 मीडियागिरी चलेगा कब? जब पत्रकार का बिजनेस भ्रष्टाचारियों के खिलाफ चलेगा, जब आवाज़ आपकी नेताओं के बुरे कामों पर उठेगा, है ना, न्याय के लिए उंगलियां उठेगी, अन्याय को दबाने का नहीं, अन्याय को अन्याय को दबाने का नहीं बल्कि न्याय दिलाने का प्रयास किया जाएगा तब। जैसा कि मैंने कहा कि पत्रकारिता जो है एक बिजनेस है, तो बिजनेस, ये बिजनेस का मकसद पैसा कमाना नहीं होना चाहिए। पैसा तो बाय डिफ़ॉल्ट है, समझे ना, पैसा बाय डिफ़ॉल्ट है, पैसा तो आएगा ही, लेकिन करना है मेन काम जो है सच को सच और बुरा को बुरा करना है, चाहे आमने सामने ही क्यों ना हो, चाहे वो मंत्री संतरी ही क्यों ना हो, चाहे वो आईने के सामने आप खुद क्यों ना हो, अगर आपने भी गलत किया है तो उसको स्वीकार कीजिए और ईमानदारी से जब आप सच को सच और बुरा को बुरा कहेंगे तब जाके कहीं ना कहीं मीडिया गिरी समाज को बदलता हुआ नजर आएगा। और ये समाज में, आ, प्रखंड में और प्रखंड लेवल से उठ करके स्टेट लेवल तक राजनीति में अपना कदम बढ़ाएंगे, ये मैं वादे के साथ कह सकता हूँ। ऐसे आप सैकड़ों चैनल को जानते होंगे, मीडिया जगत के चैनल को जानते होंगे, न्यूज़ रिपोर्टर्स को, जो बिकाऊ मीडिया कहे जा रहे हैं, जिसे शायद गोदी मीडिया का नाम भी दे दिया गया है। गोदी मीडिया इसलिए क्योंकि कहीं ना कहीं उसका मकसद न्याय के पक्ष में नहीं होता है, उसका मकसद होता है अपने बिजनेस को बढ़ाना, टीआरपी बढ़ाना, पैसे कमाना, है ना। तो उसे देश से, दुनिया से, जनता से, न्याय से, सच से कोई मतलब नहीं होता, दूर दूर तक कोई मतलब नहीं होता। उसका एक ही मतलब होता है पैसा कमाना, है ना, अपने चैनल का टीआरपी बढ़ाना, लोगों तक पहुंचना। इसलिए वो कहीं ना कहीं राजनेता के साथ, भ्रष्ट लोगों के साथ पैसा के चलते बिक बिक जाते हैं और जैसा नेता चाहते हैं वैसे ही बातों को वो बोलते हैं। इस वीडियो के अंत में मैं बस इतना कहना चाहता हूं आपको कि इस देश का दुर्भाग्य है कि यहाँ सच्चाई और अच्छाई के राह पर चलने वाले लोगों के लिए जानबूझकर कांटे बिछाए जाते हैं। ये देश का दुर्भाग्य है। देश का दुर्भाग्य ये है कि यहाँ सच्चाई, अच्छाई, ईमानदारी से रहने के लिए सिखाया नहीं जाता है। कहीं ना कहीं सच्चाई, अच्छाई काम करने के लिए उसे प्रमोट नहीं किया जाता है, ईमानदारी को प्रमोट नहीं किया जाता है, अच्छाई को प्रमोट नहीं किया जाता है, सच्चाई को प्रमोट नहीं किया जाता है। यहाँ बुराई को प्रमोट किया जाता है कि बुरा मत देखो, बुरा मत सोचो, बुरा मत करो। आप कहीं एक ऐसा बैनर बता दीजिए जहाँ ये लिखा हो कि अच्छा करो, अच्छा देखो, अच्छा बनो। इस तरह की अच्छाई सच्चाई को प्रमोट ही नहीं किया गया है। जब आदमी सीखने के पीरियड में होता है तो उसी समय कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये बैठा दिया जाता है कि अच्छे और सच्चे जो इंसान होते हैं ना, उनके दुश्मन बहुत होते हैं। अच्छे और सच्चे जो इंसान होते हैं ना, वो जल्दी मारे जाते हैं। सच्चाई बोलने के लिए दम होना चाहिए। हमें कहीं ना कहीं बचपन से ही सिखाया जाता है सच कड़वा होता है। किस तरह से हमारे दिमाग में सच्चाई के खिलाफ जहर घोली जाती है। सच बोलने वालों के साथ हमेशा बुरा होता है। अच्छा बनने से काम नहीं होगा, ईमानदार बनूंगा तो पेट भरेगा। कहीं ना कहीं अच्छा बने रहने से काम नहीं होगा, बुरा बनने की तरफ ढकेलता है। ईमानदार बने रहेंगे तो पेट चलेगा। कहीं ना कहीं बेईमान बनने के लिए प्रेरित करता है। ईमानदार रहने वालों के साथ हमेशा कुछ ना कुछ बुरा होता है। इस तरह की अफवाहों के कारण अब बताइए, जो आदमी सीखने के समय अगर इस तरह का बात सच्चाई, अच्छाई और ईमानदारी को लेकर के सीखेगा तो क्या वो ईमानदार बनना चाहेगा? हाँ? और बुराई के बारे में आप जब रिसर्च करके देखिए, अरे दादागिरी से तो हर कुछ मानता है, काम ईमानदारी से नहीं दादागिरी से होती है। इस तरह की अफवाहें कहीं ना कहीं लोगों को ढकेलती है बुराई के तरफ, दादागिरी के तरफ, भ्रष्टाचार के तरफ। अब बताइए, जब समाज में इस तरह की अफवाहें फैलेगी तो ईमानदार बनना कौन चाहेगा? सच्चा इंसान, अच्छा इंसान बनना कौन चाहेगा? कोई नहीं चाहेगा। तो सरकार को कहीं ना कहीं अच्छे करने वालों के लिए सच्चा इंसान को ढूंढ करके उसको प्रोत्साहित करना चाहिए, उनके अंदर की मनोबल और समाज में एक अलग मैसेज देना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए। ये देश का दुर्भाग्य है कि ईमानदारी से यहाँ कोई काम नहीं होता है। ये देश का दुर्भाग्य नहीं है तो और क्या है कि यहाँ सच्चा अच्छा बनकर, ईमानदार बनकर कोई काम ही नहीं होने वाला। बिना पैसा के लेन देन के यहाँ कोई काम होने ही वाला नहीं है। भ्रष्टाचारी इस कदर बढ़ चुका है देश में। मरने वालों से भी कहीं ना कहीं पैसा लिया जाता है। यहाँ तक कि लाश को नहीं छोड़ते हैं लोग यार। यहाँ तक कि अस्पताल में मरे हुए सौ को परिवारजनों को सौंपने के लिए पैसों का डिमांड किया जाता है। ये देश का दुर्भाग्य नहीं तो क्या है? देश की बड़े से बड़ी समस्या भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, बड़ी से बड़ी जो समस्या होती है उसे आप इमेजिन करें, उन सब का कारण कहीं ना कहीं हम और आप हैं और भारत सरकार है। मैं बड़े होशो हवास में इस बात को बोल रहा हूं, ये सब का कारण दो ही लोग हैं, हम और आप, यानी कि जनता और सरकार। अगर ये दोनों का तालमेल बैठ जाए ना, और जनता कहीं ना कहीं सिर्फ वोट देने का अधिकार दिया गया है, उसको वोट देते हैं, आपको चुनते हैं कि मुझसे काम करवा लो, तुम में दम है। और जनता तो यही चाहती है कि अगर तुम में दम है तो मुझे बदल दो, मैं बुरा हूँ, लो मैंने तुमको वोट दिया, बदल दो, मेरा गांव खराब है, तुम में दम है तो बदल दो।
मेरा समाज बिगड़ा हुआ है, मैं वोट देता हूं तुमको, मैं सरकार चुनता हूं, तुम्हें दम है तो बदल दो। जनता तो कहीं ना कहीं यही तो चाहती है, बदलाव चाहती है ना। लेकिन जनता, जनता के पावर का, अधिकार का यूज करके सरकार बनती है और कहीं ना कहीं वो फेल हो जाती है, अपना घर भरने का काम करती है। भ्रष्टाचार या बड़े मामलों पर खड़ा होने के लिए सबसे पहले भारत सरकार को वो सारे कदम उठाने चाहिए और सख्ती से उठाने चाहिए, सख्ती से नियमों का पालन होना ही चाहिए। दुनिया की कोई भी बड़ी समस्या है, देश की कोई भी बड़ी समस्या है, सरकार उन पे मंथन करे, सामूहिक डिस्कशन करे, उसके बाद जो देश के लिए सही हो वो जनता पर मथे, वो प्रेशर दे, नियमों का सख्ती पालन करने के लिए वो अपना जो सरकार पावर है वो पावर का इस्तेमाल सही जगह करे और हमें बदलने के लिए प्रेरित करे। और जब हम बदल जाएंगे सीख कर, अपने मन से या ज़बरदस्ती सरकार जैसा चाहती है वैसा अगर बदल जाएंगे तो बिल्कुल इसमें सरकार का भी फायदा है और देश इसी तरह से बदलता है। और ऐसा ही करना चाहिए। दो ही चीज़ तो है, जनता या सरकार, हमें तो वही दो चीज़ दिख रही है। ये दो चीज़ का जब तालमेल बैठने लगेगा ना, तब जाके बदलाव बहुत ही सुंदर दिखने को मिलेगा। बाकी आपको इस वीडियो में क्या अच्छा लगा, हमारा भाषण या भ्रष्टाचार पर जो भी नॉलेज हैं वो, या पत्रकारिता के बारे में जो मैंने बताया वो, या मनीष कस्यप के बारे में जो मैंने बताया, इन सभी चीज़ों में से आपको क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, सच्चे मन से बताइएगा। अगर आप यहाँ तक देखे हैं तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आपको सुनने के बाद अच्छा ही लगा होगा। अगर बुरा लगा हो तो डिसलाइक करके जाइए, अच्छा लगा हो तो एक लाइक करके जाइए। और हमारी आवाज़ें, हमारा काम आपको पसंद आ रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम इसी तरह के प्रयास के साथ आपसे मिलते रहेंगे। जय हिंद।